डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है भारत में दलीय प्रणाली की प्रमुख विशेषता। नंबर एक है भारत में बहुदलीय प्रणाली है। भारत में एक या एक दलीय द्विदलीय नहीं बल्कि बहुदलीय प्रणाली है, अनेक प्रकार के दल हैं छोटे बड़े। नंबर दो है एक दल के प्रभुत्व का युग का अंत हो गया है। भारत में लंबे समय तक, विशेषकर उन्नीस सौ सतहत्तर तक कांग्रेस पार्टी का प्रभुत्व रहा, परंतु वर्तमान समय में कांग्रेस पार्टी का प्रभुत्व समाप्त हो चुका है और इसकी जगह अन्य दलों ने ले ली है। नंबर तीन है सैद्धांतिक आधारों का अभाव। राजनीतिक राजनीतिक जो दल हैं उनका सैद्धांतिक जो आधार है उन पर संगठन नहीं किया गया है, परंतु हमारे देश में ऐसे दलों का अभाव है जो ठोस राजनीतिक और आर्थिक सिद्धांतों पर संगठित हों। नंबर चार पॉइंट है क्षेत्रीय दलों की बढ़ रही महत्ता। वर्तमान समय में क्षेत्रीय दलों की संख्या काफ़ी बढ़ गई है और उनकी भूमिका भी काफ़ी बढ़ गई है। राजनीतिक परिस्थितियों में क्षेत्रीय दलों की महत्ता निरंतर बढ़ती जा रही है। नंबर पाँच पॉइंट है क्षेत्रीय दलों की बढ़ रही महत्ता। छः है व्यक्तित्व का अभाव, व्यक्तित्व का प्रभाव। लगभग प्रत्येक भारतीय राजनीतिक दल में किसी विशेष प्रतिनिधित्व की अधिक महत्ता है। कांग्रेस में सर्वप्रथम पंडित जवाहरलाल नेहरू, फिर श्रीमती इंदिरा गांधी और बाद में राजीव गांधी दल का केंद्र बिंदु बने हुए थे और वर्तमान में श्रीमती सोनिया गांधी इस दल का केंद्र बिंदु है। भारतीय जनता पार्टी में श्री अटल बिहारी वाजपेयी, लाल कृष्ण आडवाणी की मुख्य भूमिका रही है। भारतीय राजनीतिक दलों में सिद्धांतों की अपेक्षा व्यक्तित्व की अधिक महत्ता बरकरार रही है। अब सातवां पॉइंट है दलों में गुटबंदी। कोई भी ऐसा भारतीय राजनीतिक दल नहीं है जो गुटबंदी का शिकार न हो। दलों में ये गुटबंदी विभिन्न राजनीतिक राजनीति के प्रत्येक व्यक्ति की महत्ता को बढ़ावा देती है और उसमें एक ही व्यक्ति की पकड़ हो जाती है। नंबर आठ पॉइंट है घोषित सिद्धांतों का बलिदान। भारतीय राजनीतिक दल अपने सिद्धांतों को कोई अधिक महत्व नहीं देता है। राजनीतिक लाभ के लिए ये दल अपने घोषित जो सिद्धांत होते हैं उनको शीघ्र ही खत्म कर देते, बलिदान कर देते हैं उनका, और दूसरे ही रास्ते पर चल पड़ते हैं। ये थे भारत की राजनीतिक प्रणाली की प्रमुख विशेषता। Thank you.